नमस्कार, vision I A S के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यू पी एस सी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के पांच वर्ष पूरे हुए। आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस रिपोर्ट जारी की। संयुक्त राष्ट्र ने स्पॉटलाइट पहल की प्रभाव रिपोर्ट जारी की। लगभग सत्तासी हजार से ज्यादा संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों को जटिल संघर्षों से अधिक खतरों का सामना करना पड़ता है। यूक्रेन ने रूस द्वारा हमले की आशंका प्रकट की। भारतीय रिजर्व बैंक ने मौजूदा शिकायत निवारण तंत्र को मजबूत करने के लिए एक एकीकृत लोकपाल योजना की शुरुआत की। और अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के पांच वर्ष पूरे हो गए हैं। वर्ष दो हज़ार बाईस तक सभी को आवास प्रदान करने के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को वर्ष दो हज़ार सोलह में लॉन्च किया गया था। इस योजना के तहत वर्ष दो हज़ार बाईस तक सभी बुनियादी सुविधाओं के साथ दो करोड़ पिचानवे लाख प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण मकानों का निर्माण कार्य पूरा करने की परिकल्पना की गई है। नवम्बर दो हज़ार इक्कीस तक दो करोड़ नौ लाख मकानों के निर्माण को मंजूरी दी गई है और अब तक एक करोड़ तिरसठ लाख मकानों का निर्माण कार्य पूरा किया जा चुका है। आइए अब बात करते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की विशेषताओं के बारे में। ग्राम सभा द्वारा समुचित सत्यापन के बाद सामाजिक, आर्थिक, जातिगत जनगणना दो हज़ार ग्यारह के तहत निर्धारित आवास वंचन मानकों और अपवर्जन मानदंडों के आधार पर लाभार्थियों की पहचान की जाती है। इसके तहत प्रति मकान यूनिट की सहायता भी दी जाती है। ये मैदानी क्षेत्रों में एक लाख बीस हजार रूपए और पहाड़ी राज्यों, पूर्वोत्तर राज्यों, दुर्गम क्षेत्रों और एकीकृत कार्य योजना के अंतर्गत शामिल जिलों में एक लाख तीस हजार रूपए निर्धारित की गई है। इसे अन्य योजनाओं के साथ भी शामिल किया गया है, जैसे कि स्वच्छ भारत अभियान के साथ इसको मिलाने से शौचालयों के निर्माण के लिए सहायता प्राप्त की जाएगी। विभिन्न सरकारी कार्यक्रमों के तहत पाइप से पेयजल, विद्युत connection, L P G gas connection आदि के लिए भी कई योजनाओं का अभिसरण किया गया है। इच्छुक लाभार्थियों के लिए सत्तर हजार रूपए तक की ऋण सुविधा का भी प्रावधान किया गया है। इसके अलावा प्रौद्योगिकी का उपयोग करने के लिए कार्यक्रम का कार्यान्वयन और निगरानी आवास सॉफ्ट और आवास ऐप नामक end to end e governance साधनों के माध्यम से किया जा रहा है। आवास सॉफ्ट योजना के कार्यान्वयन से संबंधित कई आंकड़ों की डेटा प्रविष्टि और निगरानी के लिए कार्यात्मकता प्रदान करता है। कार्यक्रम के कार्यान्वयन में पारदर्शिता बनाए रखने के लिए कई अतिरिक्त उपाय किए गए हैं, जैसे कि आवास सॉफ्ट में भूमिहीन मॉड्यूल, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की स्थायी प्रतीक्षा सूची में भूमिहीन लाभार्थियों का मानचित्रण करने और उनके द्वारा भूमि या वित्तीय सहायता प्राप्त करने की वर्तमान स्थिति ज्ञात करना। इसके अलावा ई टिकटिंग प्रणाली, इसका उपयोग तकनीकी के साथ साथ गैर तकनीकी मुद्दों से संबंधित शिकायतों को दूर करने के लिए किया जाता है। वहीं आधार आधारित भुगतान प्रणाली के लिए लाभार्थी को प्रत्यक्ष लाभ अंतरण की अनुमति प्रदान की गई है।
आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस रिपोर्ट जारी की। स्वच्छ सर्वेक्षण स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत संपूर्ण भारत के शहरों और कस्बों में साफ सफाई, अयोग्यकारिता और स्वच्छता का एक वार्षिक सर्वेक्षण है। इसका संचालन आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा किया जाता है। भारतीय गुणवत्ता परिषद इसका कार्यान्वयन भागीदार है। सर्वेक्षण का उद्देश्य व्यापक पैमाने पर नागरिक भागीदारी को प्रोत्साहित करना और अपशिष्ट मुक्त शहर और खुले में शौच मुक्त शहर की दिशा में की गई पहल की संधारणीयता सुनिश्चित करना है। आपको बता दें कि प्रथम स्वच्छता सर्वेक्षण वर्ष दो हज़ार सोलह में किया गया था। चार हज़ार तीन सौ बीस शहरों की भागीदारी के साथ स्वच्छता सर्वेक्षण का छठा संस्करण विश्व का सबसे बड़ा शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण बन गया है। इस सर्वेक्षण को तीन प्रमुख भागों में विभाजित किया गया था। इस सर्वेक्षण के मुख्य निष्कर्ष में कहा गया है कि एक लाख से अधिक आबादी की श्रेणी में इंदौर ने लगातार पांचवी बार सबसे स्वच्छ शहर की उपाधि प्राप्त की है। इसके बाद सूरत ने दूसरे और विजयवाड़ा ने एक लाख से अधिक आबादी की श्रेणी में तीसरा स्थान प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की है। वाराणसी सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर के रूप में उभरा है, जबकि अहमदाबाद छावनी ने भारत की सबसे स्वच्छ छावनी का खिताब प्राप्त किया है। इसके अलावा स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस के तहत शुरू की गई एक नई प्रदर्शन श्रेणी प्रेरक दौर सम्मान के तहत पांच शहरों इंदौर, सूरत, नवी मुंबई, नई दिल्ली नगर परिषद और तिरुपति को दिव्य के रूप में वर्गीकृत किया गया है। दिव्य यानी प्लैटिनम। स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस को कुल छह हज़ार नंबर दिए गए हैं। इसमें नागरिकों का पक्ष तीस प्रतिशत होता है, जिसके लिए अठारह सौ अंक प्रदान किए जाते हैं। इसमें प्रतिक्रिया, संलग्नता, अनुभव, स्वच्छता ऐप और नवाचार तथा सर्वोत्तम अभ्यास को शामिल किया जाता है। वहीं सेवा स्तर की प्रगति का भारांश चालीस प्रतिशत है, जिसके लिए चौबीस सौ अंक प्रदान किए जाते हैं। अलग संग्रह, प्रसंस्करण और निपटान तथा स्थायी स्वच्छता इसमें शामिल होती है। तीसरा होता है प्रमाणीकरण, जिसे तीस प्रतिशत भारांश प्रदान किया जाता है। इसके लिए अठारह सौ अंक दिए जाते हैं। स्टार रेटिंग के लिए जी एफ सी ग्यारह सौ अंक, O D F, O D F plus और वाटर प्लस के लिए सात सौ अंक। संयुक्त राष्ट्र ने स्पॉटलाइट पहल की प्रभाव रिपोर्ट जारी की। स्पॉटलाइट पहल की प्रभाव रिपोर्ट ने महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के मामलों में तीव्र वृद्धि को रेखांकित किया है। रिपोर्ट के मुताबिक ये कोविड उन्नीस महामारी के दौरान एक शैडो महामारी बन गई है। स्पॉटलाइट पहल महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ सभी प्रकार की हिंसा को समाप्त करने के लिए विश्व का सबसे बड़ा लक्षित प्रयास है। भारत में भी महामारी के दौरान घरेलू हिंसा के मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। राष्ट्रीय महिला आयोग के अनुसार पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में वर्ष दो हज़ार इक्कीस के पहले आठ महीनों में महिलाओं के विरुद्ध होने वाले अपराधों की शिकायतों में छियालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। महिलाओं के विरुद्ध अपराध रोकने के लिए कई पहलें आरंभ की गई हैं, जैसे कि केंद्र सरकार ने घरेलू हिंसा आश्रय और सहायता सेवाओं को आवश्यक के रूप में वर्गीकृत किया है। महामारी की पहली और दूसरी लहर के दौरान भारत में सात सौ वन स्टॉप क्राइसिस केंद्र खुले रहे थे। स्त्री मुक्ति संगठन जैसे गैर सरकारी संगठन निःशुल्क परामर्श के माध्यम से महिलाओं की मदद कर रहे हैं। साथ ही अपराधों की रिपोर्ट करने के लिए ऑनलाइन सुविधा का भी उपयोग कर रहे हैं। स्मार्ट पुलिसिंग और सुरक्षा प्रबंधन में सहायता के लिए सेफ सिटी परियोजनाएं आरंभ की गई हैं। इसके अलावा गृह मंत्रालय ने लैंगिक अपराधियों पर राष्ट्रीय डेटाबेस लॉन्च किया है। इसके अलावा यूनेस्को ने when school shut genders impact of COVID nineteen school closure शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रकाशित की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कोविड नाइन्टीन की वजह से लंबे समय तक स्कूल बंद रहने से लैंगिक समानता के समक्ष खतरा उत्पन्न हो सकता है, क्योंकि घरेलू कार्यों में वृद्धि की वजह से लड़कियों के सीखने का समय बाधित होता है। लैंगिक मानदंड और अपेक्षाएं लड़कियों की दूरस्थ शिक्षा में भाग लेने और इससे लाभ उठाने की क्षमता को प्रभावित कर सकती है। लगभग सत्तासी हजार से ज्यादा संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों को जटिल संघर्षों से अधिक खतरों का सामना करना पड़ता है। संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना के प्रमुख जीन पियरे लैक्रोइक्स ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन दो या तीन वर्ष पहले की तुलना में आज अधिक खतरों का सामना कर रहे हैं। वर्तमान में शांति रक्षक बलों के समक्ष संघर्षों को हल करने संबंधी कई चुनौतियां हैं, क्योंकि ये संघर्ष कई कारकों से प्रेरित होते हैं। इनमें नृजातीय तनाव, संगठित अपराध का संसाधनों के अवैध दोहन पर प्रभाव और आतंकवाद शामिल है। संघर्ष बहुस्तरीय होते हैं। ये न केवल स्थानीय और राष्ट्रीय बल्कि क्षेत्रीय एवं वैश्विक भी होते हैं। उदाहरण के लिए अफ्रीका के निर्धन साहिल क्षेत्र में बढ़ती आतंकवादी गतिविधियां, डिजिटल प्रौद्योगिकियों, फेक न्यूज और गलत सूचनाओं का प्रभाव तथा परिष्कृत साधनों के तीव्र उपयोग सहित संघर्ष बढ़ाने वाले साधनों की उपस्थिति, जिससे कि राजनीतिक और सुरक्षा संबंधी परिवेश विकृत हो गया है। संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक उपायों की बात करें तो इसमें शांति सैनिकों को अधिक फुर्तीला, सक्रिय और प्रतिक्रियाशील बनाने के लिए बेहतर चिकित्सा सहायता एवं उपकरण प्रदान करने होंगे। विशेष रूप से अधिक हेलीकॉप्टर देने होंगे। शांति अभियानों में महिलाओं की संख्या में वृद्धि करनी होगी, क्योंकि शांति स्थापना प्रक्रिया में अधिक महिलाओं की भागीदारी का मतलब शांति व्यवस्था का ज्यादा प्रभावी होना है। शांति व्यवस्था का डिजिटल परिवर्तन जो बेहतर संचार को सक्षम करेगा और गलत सूचनाओं का सामना करने में मदद करेगा। ये सूचना के बेहतर संग्रह और प्रसंस्करण में भी सहायता करेगा। संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना के बारे में बात करें तो शांति अभियान अपने अधिदेश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से प्राप्त करते हैं। सैनिकों और पुलिस की आपूर्ति सदस्य देशों द्वारा की जाती है। ये शांति अभियान तीन बुनियादी सिद्धांतों पर निर्देशित होते हैं: पक्षकारों की सहमति, निष्पक्षता, आत्मरक्षा और अधिदेश की रक्षा के अलावा बल का प्रयोग न करना। यूक्रेन ने रूस द्वारा हमले की आशंका प्रकट की। संयुक्त राज्य अमेरिका, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो तथा यूक्रेनी अधिकारियों ने यूक्रेन अमेरिका उत्तरी अटलांटिक रूसी सेना की गतिविधियों की सूचना दी है। इससे रूस के हमले के बारे में चिंताएं बढ़ रही हैं। वर्तमान में यूक्रेन नाटो के छह उन्नत अवसर भागीदारों ऑस्ट्रेलिया, फिनलैंड, जॉर्जिया, जॉर्डन और स्वीडन जैसे भागीदारों में से एक है। रूस नाटो में यूक्रेन के प्रवेश को अपने लिए एक खतरे के रूप में देखता है। आइए अब इस हमले की खबर को जानने से पहले इसकी पृष्ठभूमि के बारे में जानते हैं। दरअसल रूस यूक्रेन संकट वर्ष दो हज़ार चौदह में शुरू हुआ था। रूस ने यूक्रेन के क्रीमिया क्षेत्र पर अधिकार करने के बाद नवंबर दो हज़ार चौदह से दो पृथकतावादी क्षेत्रों में यूक्रेन की सेना और रूस समर्थक अलगाववादियों के बीच एक उग्र संघर्ष जारी है। वर्ष दो हज़ार पंद्रह में फ्रांस और जर्मनी की मध्यस्थता के तहत मिन्स्क दो शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए जाने के बाद एक खुला संभावित संघर्ष टल गया था। इस समझौते को विद्रोही क्षेत्रों में संघर्ष को समाप्त करने और सीमा को यूक्रेन के राष्ट्रीय सैनिकों को सौंपने के लिए डिजाइन किया गया था। यूक्रेन द्वारा इन अलगाववादी क्षेत्रों को अधिक शक्ति सौंपना, संवैधानिक सुधार प्रस्तुत करना और उनकी विशेष स्थिति को संहिताबद्ध किया जाना था। इससे पहले भारत ने संयुक्त राष्ट्र में यूक्रेन द्वारा प्रायोजित एक प्रस्ताव के विरुद्ध मतदान किया था। इस प्रस्ताव में क्रीमिया में कथित मानवाधिकारों के उल्लंघन की निंदा की गई थी। इस तरह भारत ने अपने पुराने सहयोगी रूस का समर्थन किया था। अगली खबर बैंकिंग जगत से। भारतीय रिजर्व बैंक ने मौजूदा शिकायत निवारण तंत्र को मजबूत करने के लिए एक एकीकृत लोकपाल योजना की शुरुआत की है। एकीकृत लोकपाल योजना द्वारा लाए गए परिवर्तनों में सिंगल विंडो कवरेज शामिल है। इसमें एकीकृत लोकपाल योजना के तहत पहले की तीन लोकपाल योजनाओं, जिसमें कि बैंकिंग, एन बी एफ सीज और डिजिटल लेन देन के लिए लोकपाल को एक ही योजना में एकीकृत कर दिया गया है। योजना के दायरे में वे गैर अनुसूचित प्राथमिक सहकारी बैंक भी शामिल किए गए हैं जिनकी जमा राशि पचास करोड़ रुपए और उससे ज्यादा है। इसके अलावा समान अधिकारिता प्रदान की जाएगी। एकीकृत लोकपाल पूर्ववर्ती क्षेत्र आधारित अधिकारिता की तुलना में पीड़ित ग्राहक के लिए संपर्क के एक एकल बिंदु के रूप में कार्य करेगा। वहीं शिकायतों के व्यापक आधार का संदर्भ लें तो पहले पूर्ववर्ती योजनाओं के तहत गैर सूचीबद्ध विषयों पर शिकायत करने की अनुमति नहीं थी। अब एकीकृत योजना अपवर्जनों की एक विशेष सूची के साथ शिकायत दर्ज कराने के आधार के रूप में सेवा में कमी को परिभाषित करती है। कोई विभेदनकारी क्षतिपूर्ति नहीं है। इसमें बैंक या गैर बैंक प्रणाली के सहयोगियों के बीच विभेदक व्यवहार को अब सुव्यवस्थित कर दिया गया है। इसके अलावा पहले की योजनाओं ने ग्राहकों को निर्णय के विरुद्ध या शिकायत की अस्वीकृति के लिए अपीलीय प्राधिकारी के पास अपील करने की अनुमति दी थी, जो कि संबंधित विभाग का आर बी आई का प्रभावी डिप्टी गवर्नर होता था। अब एकीकृत योजना के तहत ग्राहक उसी पोर्टल का उपयोग करके अपील दायर कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। भारतीय प्रेस परिषद। भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष का पद रिक्त होने के बावजूद सरकार द्वारा अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं किए जाने पर प्रेस एसोसिएशन ने चिंता व्यक्त की है। पी सी आई का गठन वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में प्रेस परिषद अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ के तहत किया गया था। ये एक स्वायत्त, सांविधिक और अर्ध न्यायिक निकाय है। ये परिषद भारतीय प्रेस के लिए एक नैतिक प्रहरी के रूप में कार्य करती है। इसमें एक अध्यक्ष होता है जो कि भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा मनोनीत होता है और पच्चीस अन्य सदस्य होते हैं। इसका कार्यकाल आमतौर पर तीन वर्ष का होता है, लेकिन कोई भी सदस्य कुल मिलाकर छह वर्ष से अधिक की अवधि के लिए पद पर नहीं रह सकता।
पुलिस थानों की वार्षिक रैंकिंग दो हज़ार इक्कीस। इसे केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा अपराध से निपटने, बुनियादी ढांचे और पहुंच आदि मापदंडों के आधार पर जारी किया जाता है। इस रैंकिंग का उद्देश्य पुलिस थानों के अधिक प्रभावी कामकाज को प्रोत्साहित करना और उनके बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस की रैंकिंग में दिल्ली के सदर बाजार पुलिस स्टेशन को सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में रैंक प्रदान की गई है। इसके बाद ओडिशा के गंजाम जिले में गंगापुर थाना और हरियाणा के फतेहाबाद में भट्टू कला पुलिस थाने का स्थान है। I N S Visakhapatnam. हाल ही में एक पी पंद्रह बी स्टील्थ निर्देशित मिसाइल विध्वंसक I N S Visakhapatnam को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। इसके साथ ही विशाखापत्तनम श्रेणी के चार में से पहले विध्वंसक को नौसेना में औपचारिक रूप से शामिल कर लिया गया है। भारत का स्वदेशी विध्वंसक युद्धपोत निर्माण कार्यक्रम उन्नीस सौ नब्बे के दशक के अंत में तीन दिल्ली श्रेणी के युद्धपोतों के साथ शुरू हुआ था। इसके बाद तीन कोलकाता श्रेणी विध्वंसकों को एक दशक के बाद शामिल किया गया था। वर्तमान में पंद्रह बी के तहत कुल चार युद्धपोतों की योजना बनाई गई है: विशाखापत्तनम, मोरमुगांव, इम्फाल और सूरत। अल सल्वाडोर विश्व का पहला बिटकॉइन शहर। मध्य अमेरिका का देश अल सल्वाडोर विश्व की पहली बिटकॉइन सिटी स्थापित करने पर विचार कर रहा है। अल सल्वाडोर इस नियोजित शहर के लिए धन जुटाने के लिए शुरुआत में बिटकॉइन द्वारा समर्थित एक बिलियन डॉलर का बॉन्ड जारी करेगा। सितंबर दो हज़ार इक्कीस में अल सल्वाडोर बिटकॉइन को एक वैध मुद्रा के रूप में अपनाने वाला विश्व का पहला देश बन गया था। बिटकॉइन एक तरह की विकेंद्रीकृत डिजिटल मुद्रा है, यानी कि क्रिप्टो करेंसी है। क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल कैश प्रणाली है जो कंप्यूटर एल्गोरिदम पर आधारित है। इसके लेन देन को माइनिंग नामक प्रक्रिया के माध्यम से व्यापक कंप्यूटिंग क्षमता द्वारा सत्यापित किया जाता है। ये किसी बैंक या सरकारी बैंक द्वारा जारी या समर्थित मुद्रा नहीं है। एक्स शक्ति दो हज़ार इक्कीस। भारत फ्रांस संयुक्त राष्ट्र सैन्य अभ्यास एक्स शक्ति दो हज़ार इक्कीस का छठा संस्करण फ्रांस के फ्रेजस में आयोजित किया गया। आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थान के बारे में। लिथुआनिया। इस बाल्टिक राज्य द्वारा ताइवान को अपने यहाँ एक वास्तविक दूतावास खोलने की अनुमति देने के कुछ दिनों बाद ही चीन ने लिथुआनिया के साथ अपने राजनयिक संबंधों में कमी की है। ये तीन बाल्टिक राज्यों एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया में से एक है। इसकी राजनीतिक सीमाएं पूर्व में बेलारूस, उत्तर में लातविया और दक्षिण पूर्व में पोलैंड और कालिनिनग्राड के रूसी बहिर्क्षेत्र से लगती हैं। ये स्वीडन के साथ समुद्री सीमा साझा करता है। इसमें लिथुआनिया के भौगोलिक परिदृश्य में तराई और कुछ पहाड़ी क्षेत्र और कई झीलें शामिल हैं। ये झीलें पिछले हिमयुग से पिघले हुए हिमनदों के अवशेष हैं। सूडान। सूडान के प्रधानमंत्री को एक राजनीतिक समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद दोबारा पद पर बहाल कर दिया गया है। सूडान उत्तर में मिस्र, पूर्व में लाल सागर, इरिट्रिया और इथियोपिया, दक्षिण में दक्षिण सूडान, पश्चिम में मध्य अफ्रीकी गणराज्य एवं चाड तथा उत्तर पश्चिम में लीबिया से घिरा हुआ है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में सूडान के विभाजन के बाद दक्षिण सूडान एक अलग देश बन गया था। सूडान सहारा के दक्षिणी छोर पर उत्तर पूर्वी अफ्रीका में स्थित है। नील नदी तंत्र इसकी प्रमुख भौतिक विशेषता है। सूडान की राजधानी खार्तूम में श्वेत और नीली नदी का विलय होता है। बुंदेलखंड। प्रधानमंत्री ने इस क्षेत्र में कई परियोजनाओं का शुभारंभ किया है। इसमें मध्य प्रदेश के छह जिले और उत्तर प्रदेश के सात जिले शामिल हैं। ये चट्टानी क्षेत्र है और बीहड़ के लिए जाना जाता है। बुंदेलखंड की मृदा काले और लाल पीले रंग का मिश्रण है, जिसे बहुत उपजाऊ नहीं माना जाता। कृषि यहाँ का मुख्य व्यवसाय है। बीड़ी निर्माण, खनिजों का खनन और पत्थर उत्खनन प्रमुख गैर कृषि गतिविधियां हैं। बुंदेलखंड क्षेत्र में दतिया के निकट अशोक का एक शिलालेख स्थित है। इसके अलावा विष्णु को समर्पित दशावतार मंदिर, देवगढ़ में स्थित आरंभिक छठवीं शताब्दी का एक हिंदू मंदिर है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए और टीकाकरण जल्द से जल्द और अवश्य पूर्ण कराइए। और अब हमें यानी vision I A S की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।